Hello everyone, welcome back to my channel. Guys, मैं आज आपके साथ ऐसी रेमेडी शेयर कर रही हूँ जो कि आपके चेहरे पे अगर कालापन है या दाग धब्बे हैं, झाइयाँ हैं, पिगमेंटेशन है या झाइयों के ऐसे गहरे निशान हैं जो कि साफ़ होने का नाम ही नहीं ले रहे हैं, आँखों के नीचे आपके काले घेरे हैं, डार्क सर्कल हैं या धूप से आपका चेहरा पूरा काला हुआ, तो आज की इस इफ़ेक्टिव रेमेडी को यूज़ करने के बाद में आपके चेहरे से दाग धब्बे, कालापन, टैनिंग सब खत्म होके आपका चेहरे पे एक गजब का निखार आएगा। आपकी स्किन एकदम फेयर हो जाएगी और चमकदार हो जाएगी। गाइज़, वीडियो शुरू करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि वीडियो को एक लाइक कर दीजिएगा और चैनल को ज़रूर से SUBSCRIBE कर दीजिएगा। तो चलिए हम देख लेते हैं कि हम इस रेमेडी को किस तरह से बनाएंगे। इसके लिए सबसे पहले हमें एक खाली बाउल ले लेना है और फर्स्ट इंग्रेडिएंट लेंगे हम कॉफ़ी। वन टीस्पून हमें कॉफ़ी पाउडर लेना है और बाउल में डाल देना है। कॉफ़ी हमारी स्किन के लिए बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद है। ये हमारी स्किन को ब्राइटनिंग करने में बहुत ही ज़्यादा ज़बरदस्त वर्क करती है और ये हमारी स्किन की टैनिंग को दूर करती है। जितनी भी डर्ट, धूल, गंदगी आपकी स्किन पे, आपकी बॉडी पे, आपके चेहरे पे जमा अगर हो गई है, उसको ये रिमूव करती है। कॉफ़ी एक नेचुरल स्किन lightning का काम करती है और ये आपके चेहरे की चमक को बढ़ाएगी और आपके चेहरे के ग्लो को बढ़ाएगी। सेकेंड इंग्रेडिएंट हम लेंगे नींबू यानी कि लेमन। हाफ लेमन लेंगे और उसका रस हम इसमें स्क्वीज़ कर देंगे। नींबू में विटामिन सी भरपूर मात्रा में होता है और इसमें ब्लीचिंग प्रॉपर्टी बहुत ज़्यादा होती है। ये हमारी स्किन के कालेपन को, टैनिंग को, झाइयों को ख़त्म करने में बहुत ज़्यादा मदद करता है और स्किन में ग्लो और चमक लेकर आता है। नेक्स्ट हमें लेना है टमाटर। हाफ टमाटर लेंगे हम और इसका भी रस हम इसमें डाल देंगे। टमाटर हमारी स्किन में गजब का ग्लो लेकर आता है और स्किन को फेयर करने में बहुत ज़्यादा मदद करता है। अगर आपकी स्किन पे डार्क सर्कल हैं, ब्लेमिशेज हैं या एजिंग है, फाइन लाइंस हैं, रिंकल्स हैं, उन्हें भी ख़त्म करने में बहुत ज़्यादा मदद करता है। और गाइज़, अब अगला इंग्रेडिएंट हम लेंगे वन फोर टी स्पून शहद यानी कि हनी। शहद हमारी स्किन की हर प्रॉब्लम को ठीक करता है, जैसे एक्ने, बेजान और dry skin, uneven skin tone है तो शहद से हमारी स्किन पे ग्लो आता है और स्किन जमा बनती है और हेल्दी बनती है। गहराई से हमारी स्किन मॉइस्चराइज भी रहती है। शहद हमारी स्किन पे कालेपन को दूर करके बहुत ही ज़्यादा चमक लेके आता है। सभी इंग्रेडिएंट को गाइज यहाँ पे मैंने अच्छे से मिक्स कर लिया है। ये देखिए हमारी रेमेडी बन के तैयार हो चुकी है। चलिए हम अप्लाई करने का तरीका देख लेते हैं। गाइज़, मैं आपको अपने हैंड पे अप्लाई करके बता रही हूँ, लेकिन आपको अपने फेस पे अप्लाई करना है। और अप्लाई करने से पहले आपको अपने फेस को क्लीन कर लेना है, वॉश कर लेना है और फिर इस रेमेडी को लेना है। और अगर आंखों के नीचे काले घेरे हैं तो वहाँ पे आपको लगा के मसाज करनी है। होठों के अराउंड अगर आपके कालापन है, दाग धब्बे हैं, झाइयाँ हैं या टैनिंग है, जहाँ पे भी चेहरे पे यानी कि पूरे चेहरे पे ही आप इस रेमेडी को अच्छी तरह से लगा लीजिए। उसके बाद में आपको दो से तीन मिनट तक अच्छे से मसाज करनी है। गाइज़, आप ओवरनाइट के लिए भी इस रेमेडी को लगाकर यूज़ कर सकती हैं। और अगर आपको रात को लगाना अच्छा नहीं लगता है या चेहरे पे चिपचिपापन रात भर रहता है तो आप इसको दिन में लगा लीजिए और तीन से चार मिनट मसाज करने के बाद में आधे घंटे के लिए आप इसको ऐसे ही रहने दीजिए और फिर नॉर्मल वाटर से अपने फेस को वॉश कर लीजिए। रात को लगाने से इसके काफ़ी अच्छे रिजल्ट मिलते हैं गाइज़, लेकिन आप चाहें तो इसको दिन में भी अप्लाई कर सकते हैं। देखिए गाइज़, ये बहुत ही अमेजिंग ट्रीटमेंट है। आप इसको जब स्किन पे अप्लाई करते हैं तो ये एक ब्लीच की तरह काम करता है। आपकी स्किन को लाइट एंड और ब्राइट एंड करता है, जितने भी डेड सेल्स हैं उनको रिमूव करता है, टैनिंग को रिमूव करता है, हाथों पैरों के कालेपन को भी ये दूर करता है। आप चाहें तो हाथों पैरों पे भी इस रेमेडी को अप्लाई कर सकते हैं। जैसे जैसे आप इस रेमेडी को अप्लाई करेंगे, डे बाय डे आपकी स्किन में एक नया निखार आता जाएगा और सारे दाग धब्बे दूर हो जाएंगे। आपकी स्किन जवां और हेल्दी नज़र आने लगेगी, आपको एक जादुई निखार देखने को मिलेगा। आंखों के काले घेरे ख़त्म हो जाएंगे, झाइयाँ दाग धब्बे ख़त्म हो जाएंगे, टैनिंग ख़त्म हो जाएगी और आपकी स्किन एकदम फेयर हो जाएगी, चमकदार हो जाएगी। I hope आपको ये रेमेडी पसंद आई होगी। पसंद आई है तो वीडियो को एक लाइक कर दीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा अपनी फ्रेंड्स और फैमिली में शेयर कीजिए और चैनल को गाइस ज़रूर से SUBSCRIBE कर लेना, ताकि जब भी मैं वीडियो को लाइव करूँ तो सीधा नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुँचे। मैं मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट रेमेडी के साथ, तब तक के लिए बाय।